नमस्कार आप देख रहें सिल्क टिवी और मैं हूँ आपके शाथ निश गुपता आए करते खबरों की सुरुवाद सबसे पहले एक नजर डालते आज की हेड्लाइन्स पर हेड्लाइन्स इस्पोंसर्ड बायर आक्सिमीन ग्रूप ओफ कम्पनीज प्लोट्स आसान मासिक की स्टोपर मामंसा के दर्सन को मंदीरों में उम्री भीर मंजुसा हुई बिसर जित सनिबार को निकाली जाएगी भवविशो भवाय आत्रा जिले में बार एवं शुखार को लेकर मुख्य मंतरी ने विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरियादी कारियों शेकी बात पिर्दों को शाहिता उपलब्द करानी के दियर निर्देश उत्पाद विभाग की टीम को मिली बड़ी सफलता जग्देशपूर के पुरैनी बजार से भारी मात्रा में बिदीसी सराप किया बरामत खालगाओं के टपुआ और रानी दियारा में गंगा का कटाव हुआ तेज ग्रामिन हुए भैवित और विशैरी पूजा को लेकर मंजुसा कला महत्सप का हुआ आयो जनपरती भाग्यों ने मनाई मंजुसा पेंटिंग और अब खबरेविस्तार से अंग जनपद का प्रशिद लोग पर्व मां मंसा विशैरी पूजा के दूसरे दिन रविबार को भी जिले के सभी भिशैरी मंदीरों में सर्धालों की भीर जुटी रही और भकतोंने पूरे भक्ती भावषे मां भिशैरी एंवम सती बिहुला की पूजा अर्चना की इस दोरान मंदीर परिसर में हरसो उल्लास का महल देखा गया और सरधालू ने मा विशेरी से सुक सांती की कामना की चमपा नगर इस्तित प्राचिन मंसा देवी मंदीर समेत जिले के सभी विशेरी मंदीरों में दर्सन करने वालों का ताता लगा रहा और सरधालू बिहुला विशेरी की भक्ती में डुवे दिखाई दिये मही रविबार को पूरे विधी विधान से पूजा अर्चना कर मन्जुसा विसरजन सोभायातरा निकाली गई नातनगर समेट पूरे सहर में भगत एबं मा विसरी के भक्त का ताता मन्जुसा विसरजन के लिए लगा रहा और पूरा माहौल भक्ति में हो गया हम आपको बता दे कि सोम बार को चाक चौबन सुरक्षा विवस्था के बीच माविशैरी की परतिमा की भविशोभायात्रा निकाली जाएगी भागलपूर के नेशनल इन्फॉर्मेशन सेंटर में रभी बार को विडियो कॉन्फरेंसिंग हुई विडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से पटना से मुख्य मंतरी नितीश कुमार ने भागलपुर के अधिकारियों से बार एबं सुखार के इस्थिती की जान करी ली और एबं सुखाग्रस्त छेत्रों के लिए जरूरी इंतिजाम करने कर निर्देश दिया मुख्य मंत्री ने सूखा ग्रस छेत्रों के प्रभावित किशानों एबं फसल नुकसान का आंकलन कर परियाफ्त रास्ती उपलवद करानी के शाथ बार प्रभावित छेत्र की जनता के लिए रहत कार्य और नुकसान की भरपाई करने कर निर्देश अधिकारियों को दिया साथी मुख्य मंत्री ने पुलीस परसासन को अपराधिक गती वीधियों पर रोक इबं अपराधियों को सलाखों के पीछे भेजने की बात कही बिडियो कॉन्फरेंसिंग में प्रमंडली आयुक्त बंधना कीनी, जिलाधिकारी प्रनप कुमार, सस्पी आसिस भार्ती, ADM, राजेस जाराजा, नुगच्छिया एस्पी निधीरानी, डिडिसी सुनील कुमार, DFO, S. सुधाकर, जिलाकृषिप पदाधिकारी, केके सिंग म बढ़ामत किया है, बताया जा रहा है कि उतपाध विभाग को भारी मातरा में तसकरी कर सराब लाए जाने की सूचना मिली थी, जिसके बाद उतपाध दरोगा निल कमल मिश्रा और रमिश्वर टुड़ू के नैतरित में पुरैनी बाजार में सगन तलासी अभ्यान चलाया जा रहा था, इसी दोरान जार्खन की ओर से आ रहा है, स्कॉर्पियो को रुकनी का इसारा किया गया, लेकिन चालक गारी छोड़ कर फरार हो गया, गारी में तलासी के दोरान जार्खन निर्मी 480 बोतल बिदेसी सराब को बरामत किया गया, फिलाल उतपाध विभाग की टी गोध में समालेगी, ग्रामिनों का कहना है कि गंगा के तेज बहाब में कटाब निरोधी कार में उप्योग किये गए सामान भी कटाब को रोप पाने में सक्छम नहीं है, पिछले तीन दिनों से लगातार होरे कटाब में कई एकर जमीन गंगा के गर्भ में समा चुका है, क बालू बलाभी बोरी आकर के रखा हुआ है, हम लोग के साथ बोलते हैं, चिकदार है, मुखिया है, सब बोल रहे हैं, लेकिन कोई बेवस्ता नहीं हो रहा है। जिसमें मंजुसा कलाकारों ने हिस्सा लेकर मंजुसा पेंटिंग बनाई, कारिक्रम में सौल, चादर एवं पेपर पर की गई मंजुसा पेंटिंग की परदर्सनी लगाई गई। बस्तरों पर भी मंजुसा पेंटिंग बनाई गई। इस मौके पर समीती के अध्यक्ष भोला कुमार मंडल, प्रदीप कुमार, स्यामल किशोर मिस्र, संकर राय, हिमंत कांथ च्छा, समेथ समीती के कई पदाधिकारी, सवदस्री एबम काफिर संख्या में मंजुसा कलाकार मौजूद थे, वक्त तो चलाए छोटे से ब्रेक का मिलते ब्रेक के बाद अब देखते रहें सिल्क टेवी आपके लिए लेकर आये हैं प्लोट्स आसान मासिक किस्तो पर स्टेट हाइवे के पास गोनुधाम और जगदीस्पूर में 14,000 और 18,000 की आसान किस्तो पर ओक्सिमीन ग्रूप ऑप कमपनी सिकंदरपूर नियर पानी टेंकी भागलपूर मुवाइल नंबर 7079-446584-8430-075573 तिलकामाजी भागलपूर विश्व विद्याले से संबद्वता प्राप्त भागलपूर जीले का प्रतिस्थित तालर महाविद्याले तालर में 17,000 बिस के लिए कॉंप्यूटर सर्टिफिकेट कोर्स में नामांकन जा रही है आज के इस अत्याधुनिक युग में कॉंप्यूटर की जानकारी विसेसकर छात्रों में रोजगार परक साबित हो रही है इस कोर्स में बेसिक कॉंप्यूटर कंसेप्ट, MS Office, Word Processing, MS Excel, MS PowerPoint शामिल है नित नई सफलता प्राप्त कर रहे महाविद्याले के प्रचारे डॉक्टर प्रदीब कुमार सिंग द्वारा चात्रों के बेहतर भविस्य के लिए महाविद्याले में अत्यादोनी Computer Lab, सुसजित पुस्तकाल, एवं एक्सपर्ट सिक्षकों की संपुर्ण व्यवस्था की गई है जो चात्रों को संबंदित कोर्स में गुनवक्ता पूर्ण सिक्षात दे सके एक चुक चात्र चात्रा है 25 जुलाई से महाविद्याले से नामांकन फॉर्म प्राप्त कर सकते हैं या मुवाईल लंबर 9431-689547 या 7979051039 पर संपर कर सकते हैं ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का श्वागत है आप देख रहें सिल्ट टिवी आए बरत अगली खबर की ओर भागलपूर के ललमठिया थाना छेत्र इस्थित SBI बैंक से रुपई की निकासी कर घर लोट रहे वैक्ति का पॉकेट मारों ने रुपिया उरा लिया पृत ने घटना की श्रिकायत ललमठिया थाने में दर्च करा दिया बताया जा रहा कि मधुशुदनपूर थाना छेत्र के कववा कोली पूरानी सराय निवासी बिजय भगत रुपई की निकासी करने टमटम चौक इस्थित नातनगर शाखा गया था जहां बिजय भगत ने बैंक से 47,500 रुपई की निकासी की जिसके बाद पृत ने 20,000 रुपई अपने पॉकेट में रख लिया जबकि 27,500 रुपई और पास्बुक को थेले में लेकर घर जा रहा था इसी दोरान रास्ते में बिजय ने अपने पॉकेट में रखा रुपई गायब पाया पिरित बैक्ती ने ललमठिया थाना पहुच कर अग्याद चोरो के खिलाप मामला दर्च कराया है वहीं पुलिस बैंक में लगे CCTV से चोरो की पहचान करने में जुट गई है वह आदमी हमसे लीड में जिसमें पैसा गिंती कर रहे तो आदमी आया बगल में उनको बलता भया लीड जीजे तो हम कुछ है कि कहां गारू बोला कि नूर पुर मेरा तो दे देंगे तो ले लिया तो हम लिया जब तक वहां पर फिर हम गए तो लीड जब मंगने लें तो भागलपूर के एक होटल में इलावाद बैंक जोर्नल ऑफिस की ओर से साखा अस्तरिय परामर्स एबं बिचार मन्थन को लेकर बैठक का आयोजन किया गया बैठक में AGM रमेश कुमार मिस्र राची से DGM वनोरंजन दास एबं पतना से आए DMC पंकज कुमार ने भागलपूर जोन के सभी 12 जिलों के 60 साखा प्रबंदकों से बैंक के कामकाज एबं बैवशाय बढ़ाने को लेकर दिसानिर्देश दिया AGM ने बारी-बारी से साखा प्रबंदकों से कारे प्रगिती की जानकारी ली और बैंक के साथ गुरह को एबं बैवशायों के हित कारे करने की बात कही बिगत पाच बरसों के दोरान साखाओं के कारे निश्पादन की समिक्षा करते हुए बैविशाय बढ़ाने के लिए कई विशों पर चर्चा की गई इस मौके पर प्रवंदक अश्वनी कुमारदास, साहक प्रवंदक संजय कुमार लाट समेट कई अधिकारी एवं साखा प्रवंदक मौजूद थे भागलपुर के कहचरी चौक इस्तित अंसा पलाजा में रविवार को BPL पार्टी की ओर से बैठक आयोजित की गई बैठक की अध्यक्षिता पार्टी के अध्यक्ष मंजर आलम साने किया इस दोरान पार्टी के राष्टे उपाध्यक्ष बबलु कुमार सिन्हा ने बैठक को संबोधित करते हुए सभी कारिकरताओं से सदस्ता अभ्यान चला कर पार्टी का बिस्तार करने की अपील की साथ ही उन्होंने कहा कि बिपल परिवार की महलाओं को पार्टी में नेत्रित विदे कर समाज को ससक्त किया जाए जिससे गरीबी असिक्षा, बेरोजगारी और भरस्टा चार में कमी आ सके जिला अध्यक्ष मंजर आलम ने गरीबों को सेवा कारे से जोर कर उसकी आर्थिक इस्तिती मज़ूद करने की बात कही इस मौके पर बिपल पार्टी के दरजनों कारिकरता मौजूद थे हमारे शबोर पंचायत में रजन्दीपूर पंचायत जो है शबोर प्रखण में उसमें बहुत सारी ऐसी मुलभूत समस्याई चल रही है जिनका निदान आज तक भी कोई नहीं कर पा रहे हैं सबसे वड़ी समस्या उहां पर नाले की समस्या है गंदे फानी से होकर के लोगों को गुजरना पड़ता है बिजली के फोल खड़े तो हो गए हैं लेकिन उसमें विधूत संचरन आज तक नहीं हो पा रहा है और सबसे बड़ी जो मुलगूत समस्या है वो समस्या है उनके खाद वितरन की समस्या जो आज तक उनको भी ध्रम से नहीं हो पा रहा है भाजपा OBC मोर्चा की ओर से रभी बार को जिलाव पाध्यक्ष सा सुल्तान गंज बिधान सबाब प्रभारी OBC गुड़ू राई के नैतरित में सुल्तान गंज में भाजपा सदिस्ता अभ्यान चलाया गया इस दोरान युबाओं एबम रागिरों को भाजपा की सदिस्ता दिलाई गई और परधान मंतरी नरेंदर मोदी और भाजपा अध्यक्ष अमित सा के नैतरित में देश एबम संगठन को मजबूत करने का संकल्ब सदस्यों ने लिया सदिस्ता अभ्यान में OBC मोर्चा के प्रदेश कारे समीती सदसे अमरदीप सा, जिला महमंतरी जीवन कुमार, मनो सिंगानिया, चंदन कुमार समेत कई भाजपा कारेकरता मौजूद थे वहीं बाका के बहलर में भी भाजपा महला मोर्चा की जिलाध्यक्ष पुनीता सिंग के नैतरित में सदस्ता अभ्यान चलाया गया इस दोरान भाजपा नेता रंजीत यादव ने कहा कि प्रतेक बूत पर सदस्ता अव्यान चला कर सभी परिवार से एक भाजपा सदस्य बनाया जाएगा जिससे देश लगातार प्रगती के पत पर आगे बर्शके उन्होंने कहा कि भाजपा राष्ट के पुननिर्मान के लिए संकल्पित है और प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी के नैतरित में देश बिकास के पत पर आगे बढ़ेगा इस दोरान डोली गुपता अनीता चौधरी समेत काफी संख्या में मौजूद भाजपा कारिकरता ने पार्टी के समर्थन में नारे भी लगाए भागलपूर के कचरी चौक इस्थित होटल में बैंक आफ इंडिया की ओर से साखा अस्तर पर सुधारों का कर्यानवयन एवं बिचार विमर्स को लेकर रभीबार को सम्मेलन कायोजन किया गया इस दोरान बैंकिंग सुधार एव का लाब लोगों को मिले और किसी परकार से अपने बैंक को और ससक्त बनाया जाए जिससे सरकार बैंक एवं गढ़ाकों के बीच समनबै कायम हो सम्मेलन में साखा प्रबंद को द्वारा किये गए कारियों के साथ उनकी सुझाव और समस्याइं सुनकर अधिकारियों ने तुर्वस्था बनाने के लिए बैंक रिन परदान करने के अलाबा कई विश्यों पर चर्चा की गई इस मौके पर सिनियर मैनेजर परशांद कुमार मिश्रा, मार्केटिंग मैनेजर एहमद हुशैन, सुधारनसु कुमार समेत 92 साखा के प्रवंदक एवं अधिकारी मौज जो मन्थन हुए है, हर गुरूप से अच्छे अच्छे विचार आया है, जो इस बिहार के इस भागलपूर अंचल में बढ़ोतरी के लिए उस विचारों को हम हेड ओफिस अस्तर पर और फिर हेड ओफिस निश्मेर अस्तर पर ले जाएंगे भागलपूर में युको बैंक की ओर से बिचारों के स्रिजन एवं परामर्श को लेकर दो दिवस्य साखा अस्तरिय अभ्यान का आयोजन किया गया, भारत सरकार वित मंत्राले के निर्देश पर अगरनी वैंकों में एक युको बैंक भागलपूर जोन के सभी साखा प्रब प्रबंदकों के लिए अभ्यान चलाया गया, जिसमें कॉलकता से आयोको बैंक हेड ओफिस के DGM प्रेम संकर जहा ने साखा प्रबंदकों को अहम जानकारी दी, DGM ने डिजिटल पेमेंट को भढ़ावा देने, भारत के सुक्ष्म एबम लगू उध्योगों को रिन देने, सरकारी बैंकों में तकनिक उप्योग, क्रिसी रीन, PMJDY समेथ कई योजनाओं का लाब लोगों तक पहुचाने की बात कही, साथ ही सभी साखा प्रबंदकों के कारियों की समिख्षा करते हुए, सरकार इबम बैंक के हित में कारी करने कर निर्देश दिया, इस मौके पर जो का मांजी भागलपूर विश्विद्याले के कुलपती का पुतला धन किया, PBS कॉलेज बाका में छातर संग अध्यक्ष अमरजीत आनन के नैत्रित में छातरों ने कुलपती विभास चंदर जहा और DSW डॉकेंद्र महतों के खिलाब जम कर नारेवाजी करते हुए, के लिए प्रती दिन छातर कॉलेज जाते है, लेकिन उसे मायूस होकर लोटना पर रहा है। इस मौके पर नितिन यादव, नितिस यादव, राजेश शिंग, मिलन, सहित कई छातर मौजूद थे। चलते चलते फिर से एक नजा डालते आज की हेडलाइन्स पर। जिले में बार एवं शुखार को लेकर मुख्य मंतरी ने विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरियादी कारियों शेकी बात, पिर्दों को शाहिता उपलब्द कराने के दिये निर्देश। और विशैरी पूजा को लेकर मंजूसा कला महतसप का हुआ आयोजन परती भागियों ने बनाई मंजूसा पेंटिंग। फिलाल इस मुलेटिन में इतना ही नमस्कार